इसको कैसे सॉल्ल करना है यह हम लोग यहां पर देखने वाले हैं तो अगर आपको सौन में आएगा तो आप लाइक और कमेंट जो करिए और सिलिंडर के सेप का है तो यह रहा आपका सिलिंडर कल ट्यूब अब इसकी हाइट दी गई है 9.8 सेंटीमेटर 9.8 सेंटीमेटर ही है यहां से यहां तक चल रहा हूँ और इसको इस capital R लेखे चल रहा हूं ठीक है अगर आप बात करेंगे तो कौन देखे कुछ ही सेपका होता है ठीक है कुछ ही सेपका होता है इसका उल्टा बना सकते हैं आप जैसे बना लेजिए कोई दिक्कत नहीं है बला है mounted on a hemisphere is emerged in the tube ये जो कौन है hemisphere के उपर mounted है ठीक है तो मतलब कहने का मतलब आपको क्या हो गया कि आपको ऐसे बनाना पड़ेगा ये समझेए ये हो गया आपका hemisphere है ठीक है hemisphere के उपर ये बन गया कौन तो एक कौन इसके उपर mounted हो गया तो इस तरह का कोई solid है तो ये solid हो गया हमारा ठीक है अब आपको इस वाले डियाग्राम को देखने के जोबत नहीं है तो माल लिजे ये solid हो गया आपका अब क्या बोलना है question इमर्ज इन ट् уб इस को क्या किया जाता है इस tube के इंदर डाल दिया जाता है ये हमारा ट्यूब है इसके अंदर इस solid को डाल दिया जाता है तो होता क्या इप लेदिया सफ हमिस्पेरिट मार् इस इमर्ड इन above the radius of the hemisphere is in the tube if the radius of hemisphere is 3.5 cm अच्छा जो हेमिस्फेयर है इसका radius दे दिया गया है आर इकोल तो 3.5 cm इसको मैंने इसमाल और माल लिया है and the height of the cone outside the hemisphere is 5 cm अब जो कोन है जो हेमिस्फेयर के बाहर है यहीं बोला है ना हेमिस्फेयर के बाहर outside of the hemisphere तो यह जो इसकी height है कितनी दी गई है 5 cm दी गई है तो बोला है इसका जो वोल्यूम है उसमें से इतना वोल्यूम माइनस हो जाएगा जितना इसका वोल्यूम होगा उतना वाटर यहां से क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा वार्टर चला जाएगा तभी तो इसके अंदर हो पाएगा तो आपको क्या करना पढ़ेगा कि वोल्यूम left in the water यहीं कुछ है ने फैंड वोल्यूम आफ लेफ्ट इन ट्यूब तो वोल्यूम लेफ्ट इन डवाटर इक्वाल्यूम आप दिस मैंने लिख नहीं रहा हुँं बस आप लिख लिए फाइन द वॉल्म आफ वाटर लेफ्ट इन देट्यूब इक्वल्म इसका वल्यूम आप निकालेंगे तो गळाएगा पाई आई यहीं होगा तो अब पाई की बैलू हो गई 22 अपॉन 7 और की बैलू कितनी हो गई 5 इसक्वार है तो 5 इंटु 5 और हैट कितना हो गया 9.8 ठीक है यह हो गया आपका पाई आरी स्क्वार एच अब इसको अगर आप चाहें तो सॉल करें या ना करें मेरे इसाब से सॉल ना करें तो कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा सा इसको कट कर सकते हैं चलिए 7 से कट हो रहा है तो कट कर दे रहें तो 7 अब बन गचांगा इसका इसमें multiply करेंगे तो 110 into इसका इसमें multiply करेंगे तो आ जाएगा 7.0 यह हो गया आपका 770 cm2 ठीक है अब क्या करना है volume of solid निकालेजे तो अगर इस solid का volume अगर आपको निकालना है तो volume of solid equal to क्या बनेगा volume of hemisphere plus volume of cone दोनों को plus कर देंगे तो solid का volume आ जाएगा hemisphere के volume कितना होता है 2 by 3 pi r cube plus volume of cone कितना होता है 1 by 3 pi r square h यहाँ पे 1 by 3 pi common हो जाएगा r square भी बाहर हो जाएगा ठीक है तो क्या मिलेगा 1 by 3 निकल गया pi निकल गया तो बच गया यहाँ से 2 pi निकल गया तो 2 r निकल गया तो 1 r बच गया 1 by 3 pi r square निकल गया तो h मिल गया ठीक है अब यहाँ पे values को put करते है answer आ जाएगा तो यहाँ रहाएगा 1 by 3 22 upon 7 radius हो गया 3.5 multiply by 3.5 क्योंकि 2 बार दिया गया है 2 r 2 into 3.5 plus h h कितना हो गया 5 बस values को put कर दिया अब इसको solve कर लिजिए 7 से इसको cut किया 5 बार में जाएगा 22 का इसमें multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा 11 हो जाएगा तो यह आगया आपका 11 into 3.5 divide by 3 अब इधर इसको add करेंगे तो 7 plus 5 कितना हो जाएगा 12 3 से cut out हो गया 4 11 into कितना जाएगा 14 इसको multiply कर लिजिए तो आगया कितना 451 cm2 तो अब क्या करना है कि volume left in the water equal to volume of solid volume of tube minus volume of solid volume left volume of water what volume of water left in tube tube में water कितना बच गया volume of tube minus volume of solid ठीक है तो volume of tube आपका आगया है 770 solid हो गया 154 माइनस कर लिजिए आंसर आजाएगा 10 में से 4 चला गया 6 6 में से 5 गया 1 यह हो गया 6 616 cm2 आपका यह answer हो जाएगा sorry यहाँ पर volume को मैंने square लिख दिया है तो एक cube रहेगा ठीक है यहाँ पर भी देखे volume है तो यह क्या रहेगा cube रहेगा तो आई हो पर आपको समझ में आ गया होगा समझ में आ रहा है तो like जब करिए और एक comment करना बिल्कुल न भूलिए कर दीक जगसान होगा